जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, इस दुनिया के अंदर सुपर पावर्स हैं और सुपर पावर्स जो हैं उनके कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट्स होते हैं और खासकर वो इंटरेस्ट कॉन्फ्लिक्टिंग तब ज्यादा हो जाते हैं जब उनका बॉर्डर एक दूसरे से मैच कर रहा हो। तो ऐसी सिचुएशन में दोस्तों Russia और China दो सुपर पावर्स आमने सामने धीरे धीरे आती हुई नजर आ रही हैं और इन दोनों के बीच में सब कुछ ठीक नजर नहीं आ रहा। क्यों नजर नहीं आ रहा, इसी का एनालिसिस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले छोटी सी एक इंफॉर्मेशन आपको देना चाहता हूं कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आईएएस पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोगों के लिए हमारी रामबाण सीरीज अवेलेबल है। इसके अंदर जीरो टू हीरो सीरीज, उसके अंदर हम आप लोगों को एनसीईआरटी का कंसेप्टर बैच, कंसेप्ट क्लियर करवाएंगे। इसे कंसेप्टर बैच कहा जाएगा सीरीज का। इसमें क्या किया जाएगा, आपको एनसीईआरटी 6 से लेकर 12 तक की जितनी भी है उसको यूपीएससी लेवल पर प्रिपेयर करवा दिया जाएगा। साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी जो पीटी लेवल के हैं वो तैयार करवा दिए जाएंगे, ताकि आपका 100% जो बेस है पीटी के लिए वो तैयार हो जाए और 40% जो मेंस का एनसीईआरटी के ऊपर बेस है वो अच्छे से तैयार हो जाए। अब बच्चों फीस, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही आ जाती है फीस। तो डरने वाली बात नहीं है, हमने बहुत ही नॉमिनल फीस रखी है, 500 रुपीज पर मंथ। अब इतनी फीस के अंदर आपकी पॉकेट पे भी असर नहीं पड़ेगा और तैयारी भी लगातार हो पाएगी। अब रही बात फोन की, तो दोस्तों ये दो नंबर हैं, इनमें से किसी पर भी आप कॉल कीजिए, मिस कॉल कीजिए, आपको काफी अच्छी खासी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और आप अपना एडमिशन लेके हमारे साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों अब आ जाते हैं दो देशों की लड़ाई के ऊपर और उनमें से एक है Russia, दूसरा है China. दोनों आपस में क्या ऐसी प्रॉब्लम है जो भिड़े से हुए हैं और कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में टेंशन्स होती हुई नजर आ रही है। तो दोस्तों असलियत में समझ लीजिए, इस दुनिया के मतलब Russia और China का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड अगर उठाकर देखा जाए तो Russia को कमजोर करने में और खासकर जो अर्स्टवाइल यूएसएसआर था उसकी कमजोर, उसको कमजोर करने में China ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। अगर तुम आप में से किसी को भी लगता है कि Russia और China दोस्त हैं, तो जैसे एक लड़का और लड़की दोस्त नहीं हो सकते, शाहरुख खान वाला डायलॉग बकवास था वैसे, वो क्यों नहीं हो सकते, बिल्कुल बहुत अच्छे दोस्त हो सकते हैं। जरूर थोड़ा ना हर रिश्ता जो है वो एक ही या दो ही या तीन ही रिश्ते हों, और बहुत से ऐसे रिश्ते होते हैं जिसका कोई नाम नहीं दिया जाता, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी दोस्ती है। अब लड़का और लड़की दोस्त हो सकते हैं, इसको आप अलग वे में मत लेके जाइए, मैं तो फिल्मी के डायलॉग मार रहा था। लेकिन दो सुपर पावर्स जिनके इंटरेस्ट आपस में कॉन्फ्लिक्टिंग हो, वो कभी दोस्त नहीं हो सकते, ये पक्का है। अब यहां मामला है दोस्तों Russia और China का, तो Russia और China शुरू से एक दूसरे के rival रहे हैं, ये याद रखिएगा। हिस्टोरिकली Russia और China हमेशा से एक दूसरे के rival रहे हैं, एक दूसरे के दुश्मन रहे हैं, इस चीज को समझ लीजिएगा। क्यों? क्योंकि Russia जैसे जैसे ईस्ट यानी पूरब के अंदर बढ़ता गया, वैसे वैसे Russia की एक तो नजर हमेशा मंगोलिया पर पड़ी रही। यहां China का हान एम्पायर होता था, वो मंगोलिया पर नजर बनाए रखता था, और दूसरी तरफ रशियन एम्पायर हमेशा मंगोलिया पर अपनी नजर बनाए रखता था। दूसरा, इसी रशियन एम्पायर की ये जो मंचूरिया है, इसके ऊपर हमेशा नजर रही है। Russia की हमेशा मंचूरिया पर नजर रही है। यही रीजन था कि वो कोरियन पेनिनसुला के ऊपर भी हमला करके जीतने की कोशिश करता है और जापान से भी उसका 1905 वॉर हुआ और उससे पहले हान एम्पायर भी इन पे लड़ता रहा है। और यही एक रीजन है, हान एम्पायर ने इस इलाके पर कब्जा किया और Russia इस मंचूरिया पर कब्जा करने की हमेशा से सपना देखता रहा है। अब बात आ जाती है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद की या सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद की, जो कोल्ड वॉर पीरियड था। अब उसमें देखेंगे Russia के अंदर कम्युनिज्म का उदय हुआ, यानी साम्यवाद का उदय हुआ, और यूएसएसआर सोवियत संघ जो है वो एग्जिस्टेंस में आया। यूएसएसआर यानी Soviet Union came into existence. जब सोवियत यूनियन यानी सोवियत संघ एग्जिस्टेंस में आया तो असलियत में नॉर्मली वो 1917 के अंदर सत्ता में आ गया और 1921 में क्लियर हो चुका था कि सोवियत यूनियन इज पावरफुल। उसके बाद 1921 में अगर आप 1921 में आप देखेंगे तो 1921 में ही Communist Party of China, Chinese Communist Party CCP बनी और उसने China के अंदर कम्युनिज्म को फैलाने के लिए मेहनत करनी शुरू करी। और उसके बाद माओ जेडोंग टाइप के लीडर निकले जिन्होंने स्लोगन दिया कि सत्ता की चाबी बंदूक की नाल से निकलती है, हथियार उठाओ और लड़ो। चाइनीज सिविल वॉर में Russia ने खूब मदद करी और लेकिन सीधी सी बात है China के अंदर भी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China का रूल हो गया और People's Republic of China develop हुआ, इमर्ज होकर आया। अब आप यहां देखेंगे ये China भी एक कम्युनिस्ट देश था, ट्रेडिशनल राइवलरी बता रहा हूं। China भी एक कम्युनिस्ट कंट्री था और यूएसएसआर भी कम्युनिस्ट कंट्री था। दोनों के बीच में एक अजीब सा कंपटीशन शुरू हुआ, Competition to leadership of communist world इनके बीच में शुरू हुआ दोस्तों, और यह कंपटीशन गजब लेवल का था।
Competition to lead the communist world. इस कम्युनिस्ट वर्ल्ड का जो लीडर है वो कौन होगा, इसके ऊपर बहस छिड़ गई। Russia कहता है कम्युनिज्म ने हमारे यहाँ जन्म लिया और साइज में भी देखो हम बहुत बड़े हैं, इसलिए we are the leader. Russia का यहाँ सेंट्रल एशिया में भी दबाव था, Russia का साउथ एशिया तक दबाव बढ़ता जा रहा था, Russia का इस ये जो जॉर्जिया और जिसे कहते हैं कि, अ, काकेशस माउंटेन रेंजेस वाले कंट्रीज, इन पर भी दबदबा, Russia का साउथ ए, अ, यूरोप के अंदर भी दबदबा, अफ्रीकन कंट्रीज के अंदर भी दबदबा। Russia एक डोमिनेटिंग कंट्री था और यही Russia कहता था कि China जो है वो हमसे बाद में कम्युनिस्ट बना और उसे हमें फॉलो करना चाहिए। China कहता है हम लार्जेस्ट कम्युनिस्ट कंट्री हैं पॉपुलेशन वाइज, हम लार्जेस्ट कम्युनिस्ट कंट्री हैं पॉपुलेशन वाइज, और क्योंकि पॉपुलेशन वाइज हम सबसे बड़े हैं इसलिए हमारी बात ज्यादा मानी चाहिए, मानी जानी चाहिए, and we are the leader. और यही रीजन है कि साउथ ईस्ट एशिया में China का इन्फ्लुएंस काफी अच्छा खासा था। लेकिन साउथ ईस्ट एशिया में भी China इतना ताकतवर नहीं था, क्योंकि China अभी मिलिटरीली और फाइनेंशियली ताकतवर नहीं था। Russia यानी यूएसएसआर यहाँ पर सपोर्ट कर रहा था, तब जाके चाइनीज वियतनाम वॉर में अपने आप को आगे बढ़ा पा रहे थे। जब China ने, ये एक इनकी कोल्ड वॉर वाली राइवलरी है और यही रीजन है यूएसएसआर और यूएसएसआर जब कोल्ड वॉर के पीक पीरियड में था उस टाइम पर, क्योंकि आपको याद होना चाहिए, आ, Cuban missile crisis and all, वो सारी सिचुएशन जो थी उस टाइम पर कोल्ड वॉर अपने पीक पीरियड में था, वहाँ पर China started shifting towards America, started shifting towards America. China जो है वो अमेरिका की तरफ लगातार बढ़ने लगा और यहाँ से China ने अपना पाला बदल लिया। 1972 के अंदर पांडा डिप्लोमेसी के थ्रू China ने, पांडा डिप्लोमेसी के थ्रू China ने दुनिया को एक शांति का संदेश दिया। निक्सन ने, अमेरिका के निक्सन ने China के विजिट करी और धीरे से China अमेरिका के पाले में खिसक गया और China का अमेरिका के पाले में खिसकना Russia के लिए एक बिग ब्लो था। और यहीं से Russia और China की जो लीडरशिप के लिए लड़ाई थी वो एक अजीब तरीके की राइवलरी में कन्वर्ट हो गई।
और यहां तक कि दोनों के बीच में एक बार युद्ध की नौबत भी आ गई थी, जिसमें Russia के China ने पूरे इस ईस्टर्न Russia के ऊपर अपना दावा ठोक दिया और जैसे ही दावा ठोका Russia ने अपनी आर्मी भेज दी और ये कहा कि Russia के ऊपर हम China पे न्यूक्लियर अटैक करने वाले हैं। China के सारी लीडरशिप अंडरग्राउंड हो गई, सारी लीडरशिप अंडरग्राउंड हो गई दोस्तों, इस लेवल तक अंडरग्राउंड हो गई कि कई दिन तक, लगभग एक हफ्ते दस दिन तक तो China का एक लीडर तक दिखाई नहीं दिया था। माओ जेडोंग वगैरह सब भाग भूग गए थे, पता नहीं कहां छिपे हुए थे, इन्हें पता ही नहीं था, पूरे कंट्री को नहीं पता था। और यह सिचुएशन बड़ी क्रिटिकल थी। यहां तक मामला जबरदस्त था, लेकिन कहीं ना कहीं यूं कहें कि Russia की किस्मत बदली और यह कोल्ड वॉर के अंदर, कोल्ड वॉर का जो आउटकम था, Russia इकोनॉमिकली कमजोर हो गया, उसकी कुछ प्रॉब्लम्स भी थी और डिसइंटीग्रेशन ऑफ Russia हुआ। और इस डिसइंटीग्रेशन ऑफ Russia के अंदर 15 कंट्रीज, 15 कंट्रीज जो थी वो टूटकर बिखर गई, अलग हो गई। और ये मामला है 1990 का। जब 1990 में Russia टूटकर बिखरा, China यहां से ग्रोथ की डबल डिजिट ग्रोथ के तरफ बढ़ रहा था, जबरदस्त लेवल पर आगे, जबरदस्त लेवल पर तेजी से डबल डिजिट ग्रोथ की तरफ बढ़ रहा था। और China लगभग लगभग वो दौर ऐसा था जो राइज ऑफ China बिगन हो, हो चुका था, राइज ऑफ China बिगन, और यहां Russia का डाउनफॉल शुरू। भाई 1990 से लेकर और 2010 के बीच तक का हाल देखोगे तो Russia और China दोनों एक, मतलब Russia जो है वो संभलने की कोशिश कर रहा है और China अपनी पीक की तरफ जा रहा है। लेकिन Russia के पास कुछ चीजें बड़ी जबरदस्त हैं। एक उसमें जबरदस्त है मिनरल्स, दूसरा उसमें जबरदस्त है अदर नेचुरल रिसोर्सेज, खासकर oil and gas, oil and gas इसके अंदर जबरदस्त हैं। और तीसरा डिफेंस, मिलिट्री या डिफेंस टेक्नोलॉजी इसकी जबरदस्त है। डिफेंस टेक्नोलॉजी और स्पेस टेक्नोलॉजी में भी Russia का कोई सानी नहीं, इसका डोमिनेंस है। ये Russia की अचीवमेंट्स हैं। अब 2010 तक आते आते 98-99 में पुतिन का राइज होता है और पुतिन उसके बाद से सत्ता पर कैसे भी तर, करके डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सत्ता पर काबिज हैं। छह साल के लिए दिमित्री मेदवेदेव को राष्ट्रपति बना दिया था, उसके बाद खुद ही है। अब आप यहां सिचुएशन को समझिए, यहां से री इमरजेंस ऑफ Russia हो रहा है और Russia री इमर्ज हो रहा है, जिस वजह से क्या है, अब दोबारा से एक अजीब सा कंपटीशन शुरू हो गया। इस टाइम तक आते आते China के पास अल्टीमेट लेवल पर पैसा है, China के पास अल्टीमेट लेवल पर पैसा है, यानी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है। लेकिन चाइन Russia के पास अभी भी अगर आप देखें टेक्नोलॉजी जबरदस्त है, टेक्नोलॉजी जबरदस्त है। अगर आप रिसोर्सेज देखेंगे तो वो भी जबरदस्त हैं, और उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट सिचुएशन ये है कि रिसोर्सेज के दम पे ये अपना डोमिनेंस दुनिया के अंदर बढ़ा रहा है। अब Russia अपना डोमिनेंस कॉन्टिन्यूअसली दुनिया में बढ़ा रहा है और कहीं ना कहीं अब वो अकेले दम पे सरवाइव करने की सिचुएशन में आते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन China कहीं ना कहीं रिसोर्सेज के मामले में Russia पर डिपेंडेंट हो चुका है। टेक्नोलॉजी के मामले में भी उसने Russia से काफी ज्यादा डिपेंडेंसी दिखाई है। लेकिन पुरानी राइवलरी अभी भी है, पुरानी दुश्मनी अभी भी है, और दिमाग में क्योंकि बॉर्डर मैच करता है, China की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी इसको हमेशा परेशान किए रख रही है, एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी। और मैं इस मामले में दोस्तों आपको बता चुका हूं कि दुनिया के देशों में Russia इकलौता ऐसा देश है जो हमेशा ट्रायंगुलर सुपर पावर्स में, हमेशा ट्राइलेटरल सुपर पावर्स में सबसे कमजोर और सबसे अलग थलग दिखाई देता है हमेशा से। यस, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी जर्मनी वर्सेस ब्रिटेन जब चल रहा था तो Russia अलग थलग हो गया था और मजबूरी में उसे ब्रिटेन की तरफ जाना पड़ा था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी जर्मनी और हिटलर के साथ भले ही दोस्ती करी, लेकिन मजबूरी में उसे अमेरिकन ब्लॉक में शामिल होना पड़ा। कोल्ड वॉर बहुत ताकतवर चला, लेकिन अब तीसरी सिचुएशन को अगर आप देखेंगे तो एक तरफ अमेरिका, एक तरफ अमेरिका प्लस नाटो खड़ा हुआ है, और ये जो नाटो और अमेरिका हैं ये खड़े हैं, दूसरी तरफ Russia खड़ा है, तीसरी तरफ China खड़ा है। अब Russia और अमेरिका नाटो जो है वो उसे बेलारूस और यूक्रेन में जितना ज्यादा परेशान कर रहे हैं, ब्लैक सी में जितना ज्यादा परेशान कर रहे हैं, Russia इस चीज को अच्छे तरीके से समझ रहा है। लेकिन दूसरी तरफ China भी कोई दूध का धुला नहीं है। China ने जिस तरीके से व्लादिवोस्तोक के ऊपर, यहां एक शहर है व्लादिवोस्तोक, व्लादिवोस्तोक जो है, वोस्तोक कहते हैं इसको, ये व्लादिवोस्तोक जो है eastern most city of Russia है, जहां काफी संख्या के अंदर भारतीय भी रहते हैं और यहां ये काफी ज्यादा पॉपुलेटेड और यूं कहें कि ईस्टर्न डोर ऑफ Russia है।
China ने इनडायरेक्टली उस पर अपना क्लेम कर दिया। Russia को आया गुस्सा, Russia ने China के बॉर्डर पर भी अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को इंक्रीज करना शुरू कर दिया। यह टेंशन का पहला पार्ट था, क्योंकि Russia इस चीज को अच्छे तरीके से जानता है कि China हमेशा से historically eastern part of China, eastern part of Russia हमेशा इसको हथियाना चाहता है और इस पर कब्जा करके आर्कटिक ओशियन तक अपने आप को पहुंचाना चाहता है। अब अगर China सोचकर देखिए, China की प्लान क्या है दोस्तों। China इस पूरे इलाके पर कब्जा करके, मंगोलिया वगैरह को भी डोमिनेट करके, इस पूरे इलाके पे कब्जा करके सीधा अपने आप को साइबेरियन सी और आर्कटिक तक ले जाना चाहता है। Russia इस चीज को बड़े अच्छे तरीके से समझता है। यही रीजन है यहां पर रशियन फोर्सेस अपॉइंट हो चुकी हैं कि बेटा देखते हैं। क्यूराइल आइलैंड्स के मामले में Russia और जापान का हमेशा से डिस्प्यूट रहा है, लेकिन जब से China का राइज हुआ है पिछले 50 साल में Russia और जापान आमने सामने कभी नहीं, 20 साल में खासकर 30 साल में कभी भी आमने सामने नहीं आए और चुपचाप एक दूसरे को एडजस्ट कर रहे हैं। योशिहिते सुगा आए हैं, इन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहना शुरू कर दिया है कि Russia के साथ क्यूराइल आइलैंड्स को शांति से निपटा लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप सोचकर देखिए, जापान और Russia की नजदीकियां बढ़ रही हैं और फ्रेंडशिप क्यों बढ़ रही है वो China भी अच्छे तरीके से समझता है कि जो थ्रेट जापान के लिए China है वही थ्रेट Russia के लिए China है, और इसीलिए जापान के साथ दोस्ती बढ़ाते हुए Russia इस टाइम खुले तौर पर नजर आ रहा है। उसके बाद अगला पोर्शन अगर Russia का देखें तो यहां Russia ने कभी भी, और Russia का और China का जो रीजन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है वो ये रीजन तो है ही है, साथ में अगर आप देखें central Asia, central Asia Russia और China के बीच का हमेशा से एक डोमिनेंस रहा है। China हमेशा चाहता है कि यहां से कैस्पियन सी होते हुए ब्लैक सी तक अपना दबदबा बढ़ाए, और Russia भाई तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान के बॉर्डर तक तो Russia था ही, Russia अफगानिस्तान से क्रॉस करता हुआ सीधा यहां आता है, यानी दोनों के इंटरेस्ट यहां पर क्लैश कर रहे हैं। और जैसे जैसे China अपना सेंट्रल एशिया में डोमिनेंस बढ़ा रहा है दोस्तों, जिस तरीके से China सेंट्रल एरिया में, एशिया में लगातार अपना डोमिनेंस बढ़ा रहा है, उसके चलते कहीं ना कहीं Russia के इंटरेस्ट्स को यहां खतरा पैदा होना शुरू हो गया है। और जैसे ही Russia के इंटरेस्ट्स को खतरा पैदा होना शुरू हुआ, यहां पर यह डिस्प्यूटेड इलाका दिखाई दे रहा है। उसके बाद China जिस तरीके से ईरान में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है और यहां से टर्की के अंदर अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है और यहां तक कि इस मारमरा सी और ब्लैक सी के अंदर टर्की को सपोर्ट कर रहा है, जहां पर टर्की और Russia एक दूसरे के आमने सामने हैं। टर्की और Russia यहां एक दूसरे के आमने सामने हैं और China खुलकर टर्की का साथ दे रहा है। यहां भी Russia को समझ में आ रहा है कि बेटा मामला इतना अच्छा नहीं है China के साथ जितना हम उम्मीद कर रहे थे। तो पुतिन कौन से कम है? पुतिन ने भी अपना इन्फ्लुएंस खुल के दिखाया। जब ये देखा तो सीधी सी बात है, एस थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड के नाम पर China को S three hundred missile defence system देने की जो बात हुई थी उसके बहुत सारे इक्विपमेंट्स देने से मना कर दिया। अब वो खोखले डब्बे के अलावा कुछ नहीं बता बचा। वहीं अगर आप इंडिया को के साथ देखोगे तो इंडिया के साथ S four hundred missile defence system को और ज्यादा मजबूत करके आगे बढ़ाने की तैयारी कर ली गई है। S four hundred missile defence system को और ज्यादा तेजी से सप्लाई करने की बात की गई और इसी साल दिसंबर के एंड तक S four hundred missile defence system India पहुंच जाएगा। China इस चीज से बड़ा चिढ़ता है और Russia इंडिया को हमेशा, अभी भी हमारे एस जयशंकर सर जो हैं, हमारे हीरो, फॉरेन पॉलिसी के हीरो एस जयशंकर सर जो हैं, उन्होंने अभी कहा तो है कि इंडिया और Russia के रिलेशंस इस टर्मोइल भरी दुनिया में, उठापटक भरी दुनिया में आज भी सबसे ज्यादा स्टेबल हैं। उसके पीछे का रीजन है कि दोनों के बीच का कॉमन दुश्मन जो है वो China है। और रियलिटी यही है, पहले अमेरिका था, अब China है। और जिस तरीके से China को काउंटर करने के लिए दोनों ताकतें लगी और इंडिया तो फेस टू फेस आ चुका है, Russia भले ही फेस टू फेस ना आया हो, लेकिन Russia भी पीछे से इंडिया की खूब मदद कर रहा है, खूब। अब अगला सिचुएशन देखिए, यहां तक तो ठीक है, Russia एक काम और कर रहा है। China आसियान कंट्रीज को अपना एक एक्सटेंडेड पार्ट मानता है, अपना एक आंगन सा मानता है और वो चाहता है यहां किसी का दबाव ना बढ़े। भाई इंडिया ने तो जिस तरीके से वियतनाम के साथ और फिलीपींस के साथ अपने रिलेशंस बढ़ाए हैं और ब्रह्मोस से लेकर दूसरे इक्विपमेंट्स जो हैं वो बेचने की हां कर दी है, Russia भी कम नहीं है, बढ़िया लेवल पर आसियान कंट्रीज को खुल के हथियार बेच रहा है। टैंक लो, गोला बारूद लो, मिसाइलें कुछ भी लो, सब अवेलेबल है। China इस चीज से चिढ़ता है। अब एक China इस चीज से चिढ़ता तो है, दबाव भी है, सब चीजें हैं, लेकिन फिर भी China ने Russia के ऊपर दबाव बनाने के लिए एक काम किया कि Russia को भी B R I, belt and road initiative का अपना पार्ट बना लिया।
ट्रेड तो Russia के साथ बढ़ ही रहा है। इंडिया का जो ट्रेड है वो सात आठ बिलियन डॉलर का है, Russia के साथ China का जो ट्रेड है वो अप्रॉक्सीमेट सेवेंटी एटी बिलियन डॉलर का है, तो लगभग लगभग दस गुना का फर्क है। इन्वेस्टमेंट से लेकर हर चीज के मामले में Russia और China के जो रिलेशंस बढ़ रहे हैं वो गजब लेवल पर बढ़ रहे हैं। अब यही चीज मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि असलियत में मामला यही है कि बीआरआई से लेकर हर जगह पर Russia के अंदर इन्वेस्टमेंट करके China Russia को अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाना चाहता था कि अब Russia मेरी बी टीम बनेगा, लेकिन पुतिन तो पुतिन है, वो इतनी जल्दी किसी के काबू में आ जाए ऐसा कैसे हो सकता है। उन्होंने अब जिस टाइम पर वार तब किया है जब जिस टाइम पर China सबसे ज्यादा कमजोर है। अगर आप देखेंगे तो China की इकोनॉमी पर कोरोना की वजह से सबसे बुरा असर पड़ा, और खासकर कम्युनिस्ट रिजीम को समझ लीजिए, कम्युनिस्ट रिजीम कभी भी अंदर से निकलने वाली रिजीम नहीं है। कम्युनिस्ट रिजीम हमेशा ऊपर से थोपी जाने वाली रिजीम है। उसे हमेशा अपने उखाड़ फेंके जाने का डर बना रहता है और इनकी जनता में हमेशा एक बड़ी टेंशन बनी रहती है इस रजीम को देख देखकर उससे परेशानी की, और ये फैक्ट है। और उस परेशानी से बचने और उन सब चीजों से बचने के लिए कम्युनिस्ट रजीम को अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ बनाए रखनी पड़ती है। जब तक Russia में इकोनॉमिक ग्रोथ थी तब तक Russia में कोई प्रॉब्लम नहीं थी। जैसे ही Russia इकोनॉमिकली कमजोर हुआ, औंधे मुंह नीचे गिरा। यही China के साथ भी प्रॉब्लम है। China की इस कम्युनिस्ट पार्टी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि उसे इकोनॉमिक ग्रोथ रेट बनाए रखना है। अगर वो ग्रोथ रेट नहीं बनी तो हालात खराब हो जाएंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर इन्वेस्ट करना शुरू किया कि बड़े न बहुत सारे बिल्डिंग्स, पुल वगैरह बनाने शुरू कर दिए जाएं। अब प्रॉब्लम यह है उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चाहिए स्टील। अब स्टील के साथ प्रॉब्लम यह है कि China भले ही ज्यादा स्टील प्रोड्यूस कर पा रहा हो, लेकिन उसकी अपनी एक कैपेसिटी है, डिमांड ज्यादा है, आयरन और उतनी निकल नहीं पा रही है जितनी निकलनी चाहिए। और सबसे बड़ा सप्लायर China को स्टील या आयरन ओर का एक तो इंडिया है, इंडिया वैसे ही अपनी मौज ले रहा है, और दूसरा ऑस्ट्रेलिया था, और तीसरा सबसे बड़ा सपोर्टर सप्लायर जो था वो Russia था। ऑस्ट्रेलिया से खटपट चल रही है, इंडिया वैसे ही लिमिटेड सप्लाई कर रहा है, क्योंकि कह रहा भाई हमारे यहां डिमांड ज्यादा है तो पहले हम पूरी करेंगे बाद में देखेंगे। Russia को इस चीज का पता है।
एक तरफ China के पास पैसा कम है, दूसरी तरफ उन्होंने टैक्स बढ़ा दिया और इस हद तक टैक्स बढ़ाया कि वो टैक्स 15% तक बढ़ गया। अब स्टील पर टैक्स 15% बढ़ाने का मतलब क्या है कि हर प्रोजेक्ट की कॉस्ट एक ऐसे टाइम में जब China खुद इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजरने की, मतलब इकोनॉमिक क्राइसिस की तरफ बढ़ रहा है, फंड क्रंच भले ही अभी नजर ना आ रहा हो, लेकिन जिस तरीके से बहुत बड़ी संख्या में दुनिया के अलग-अलग देशों में इसने इन्वेस्ट किया है और वो सारी इन्वेस्टमेंट डूबती जा रही है, उसके रिटर्न्स अभी नहीं मिल रहे हैं, China एक क्राइसिस में है। ऐसी सिचुएशन में आपने किसी भी कॉस्ट, किसी भी प्रोडक्ट की या किसी भी, आ, प्रोजेक्ट की कॉस्ट को अगर 10 से 15% बढ़ाने में कामयाबी हासिल कर ली तो असलियत में इस समय पर China की वीकेस्ट पॉइंट पे सबसे बुरी तरह आपने हमला किया है। चारों तरफ China को घेर तो रहे हो, परेशान तो कर रहे हो, यहां तक कि तालिबान के मामले में भी China को पीछे नहीं छोड़, China का पीछा नहीं छोड़ रहे, लेकिन आप जिस तरीके से अब Russia ने हमला किया है उसका दबाव देखने लायक है। और यहां ये चिल-, ताई-, China की जो फ्रस्ट्रेशन है वो सोचकर देखिए कितनी जबरदस्त रही होगी कि Russia एक ऐसा देश जो सबसे China के सपोर्टर्स में सबसे ज्यादा ताकतवर, और वो जब ऐसी हरकतें करे तो वास्तव में China से उसकी जो खुंदक है, उसकी जो गुस्सा है, जलन है, वो दिखाई दे रही है। इसका मतलब everything is not okay between China and Russia. China अपना एक्सपेंशन कर रहा है जिससे Russia के इंटरेस्ट को खतरा था, तो Russia ने समय के अनुसार उस पर हमला करना शुरू कर दिया है और इसी वजह से इस चीज का भरोसा नहीं किया जा सकता कि Russia जो है वो अगर इन अमेरिका और China का कॉन्फ्लिक्ट होता है तो वो रश-, China के साथ खड़ा होगा। इस चीज का ज्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि Russia के अपने इंटरेस्ट्स हैं जो चैलेंजिंग हैं। बाकी समय के अनुसार पता लगेगा कि किस तरीके से वहां पर सिचुएशंस बनती हैं या बढ़ती हैं। बाकी तो देखो दोस्तों, हम आपके साथ हैं ही हैं आपसे डिस्कशन करते हुए, लेकिन अभी Russia और China के रिलेशंस कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, ये पक्का है। और जैसे जैसे इनमें चेंजेस आएंगे हम आपके साथ डिस्कस करते रहेंगे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।